हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 28 August 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 28 August 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ शहर का पुरस्कार किसने जीता है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी इंदौर। तो हाल ही में राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ शहर का पुरस्कार इंदौर ने जीता है। इंडिया स्मार्ट सिटीज प्रतियोगिता के चौथे संस्करण में सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार इंदौर ने जीता है। 100 स्मार्ट शहरों के बीच अनुकरणीय प्रदर्शन के लिए सूरत और आगरा को दूसरा और तीसरा स्थान मिला है और राज्यों की श्रेणी में प्रथम स्थान मध्य प्रदेश को और केंद्र शासित प्रदेश में प्रथम स्थान चंडीगढ़ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त 2023 में किस देश ने श्री पीएम नरेंद्र मोदी जी को अपने दूसरे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी ग्रीस। तो अगस्त 2023 में ग्रीस देश ने पीएम श्री नरेंद्र मोदी जी को अपने दूसरे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया है। ग्रीस की राष्ट्रपति कतेरीना साकेलारोपोलू ने पीएम श्री नरेंद्र मोदी जी को the Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया है। अब ग्रीस जो देश है इसकी राजधानी है एथेंस, ग्रीस की मुद्रा है यूरो और ग्रीस के प्रधानमंत्री हैं किरियाकोस मित्सोताकिस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत के साथ व्यापार बढ़ाने के लिए अलाइव विद अपॉर्चुनिटी अभियान शुरू किया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए ब्रिटेन। तो हाल ही में ब्रिटेन देश ने भारत के साथ व्यापार बढ़ाने के लिए अलाइव विद अपॉर्चुनिटी अभियान शुरू किया है। ये अभियान लोगों, विचारों, संस्कृति और निवेश के परस्पर क्रिया को उजागर करने में बेहतर समझ और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करेगा। अब ब्रिटेन जो देश है, ब्रिटेन की राजधानी क्या है? लंदन। ब्रिटेन की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं ऋषि सुनक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 के दौरान ब्रिक्स नेताओं को क्या उपहार प्रदान किए हैं? तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 के दौरान ब्रिक्स नेताओं को बिदरी सुहारी, नागालैंड शॉल और गोंड पेंटिंग ये सभी उपहार प्रदान किए हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उपर्युक्त सभी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा को तेलंगाना की सुराही की एक जोड़ी भेंट की है और दक्षिण अफ्रीका की प्रथम महिला छेपो मोत्सेपे को नागालैंड की एक शॉल प्रदान की है। इसके अतिरिक्त प्रधानमंत्री मोदी ने मध्य प्रदेश की गोंड पेंटिंग भी ब्राजीली राष्ट्रपति Luiz Inacio Lula da Silva को भेंट की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंफोसिस ने किस महिला टेनिस खिलाड़ी को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी इगा स्विटेक। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं इगा स्विटेक और इन्हीं को इंफोसिस ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अब इंफोसिस की स्थापना कब हुई थी? 7 जुलाई 1981 को। और इंफोसिस के संस्थापक कौन हैं? एन आर नारायण मूर्ति। और इसका मुख्यालय है बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर chandrayan 3 के लैंडिंग स्थल को किस नाम से जाना जाएगा? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी शिव शक्ति बिंदु। तो चंद्रमा पर chandrayan 3 के लैंडिंग स्थल को शिव शक्ति बिंदु के नाम से जाना जाएगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने बेंगलुरु में इसरो टेलीमेट्री ट्रैकिंग और command network mission control complex में वैज्ञानिकों को संबोधित करते हुए chandrayan 3 के लैंडिंग स्थल को शिव शक्ति बिंदु घोषित किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25वें राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार 2020-21 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी वन स्थली विद्यापीठ। तो 25वें राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार 2020-21 से वन स्थली विद्यापीठ को सम्मानित किया गया है। राजस्थान में स्थित महिलाओं के लिए आवासीय शैक्षणिक संस्थान वन स्थलीय विद्यापीठ को 25वां राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार प्रदान किया गया है। अब राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार क्या है? तो भारत छोड़ो आंदोलन की स्वर्ण जयंती को चिन्हित करने के लिए उन्नीस सौ बानवे में स्थापित यह पुरस्कार शांति, सांप्रदायिक सद्भावना और राष्ट्रीय एकता के लिए विशेष योगदान के लिए किसी व्यक्ति या संस्था को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने भारत के पहले स्वदेशी सेलेक्टिव कैटालिस्ट रिएक्टर यानी एस ई आर का निर्माण किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी बी एच ई एल। तो बी एच ई एल कंपनी ने भारत के पहले स्वदेशी सेलेक्टिव कैटालिस्ट रिएक्टर का निर्माण किया है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी बी एच ई एल ने स्वदेशी सेलेक्टिव कैटालिस्ट रिएक्टर के पहले सेट का विनिर्माण सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। इससे कंपनी को ताप बिजली घरों से एन ओ एक्स के उत्सर्जन को सीमित करने में मदद मिलेगी। अब कैटालिस्ट क्या है? तो कैटेसिस उत्प्रेरक नामक पदार्थों को जोड़कर रासायनिक प्रतिक्रियाओं की गति बढ़ाने की प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने इजराइल तक मार करने वाले मुहाजिर टेन नामक ड्रोन का अनावरण किया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी ईरान। तो हाल ही में ईरान देश ने इजराइल तक मार करने वाले मुहाजिर टेन नामक ड्रोन का अनावरण किया है। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है मुहाजिर टेन नामक ड्रोन। ईरान ने मुहाजिर टेन ड्रोन का उद्घाटन किया जो इजराइल तक वार करने में सक्षम है और यह ड्रोन 24 घंटे तक लगातार उड़ान भरने में सक्षम है। इस ड्रोन की रेंज 2000 किलोमीटर है और ये 210 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है। अब ईरान जो देश है इसकी राजधानी क्या है? तेहरान। ईरान की मुद्रा क्या है? ईरानी रियाल। और ईरान के प्रधानमंत्री हैं इब्राहिम रायसी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को ने किस राज्य सरकार के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम के नैतिक विकास और उपयोग के लिए समझौता किया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी तेलंगाना। तो यूनिस यूनेस्को ने तेलंगाना राज्य सरकार के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम के नैतिक विकास और उपयोग के लिए समझौता किया है। अब तेलंगाना जो राज्य है इसकी राजधानी क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन हैं? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना की राज्यपाल हैं तमिलिसाई सौंदरराजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस दिन को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 23 अगस्त। तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है और यह दिवस chandrayan 3 की सतह पर सफल लैंडिंग करने की याद में मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदहवीं social entrepreneur of the year award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी सचिन बजाज। तो चौदहवीं social entrepreneur of the year award 2023 से सचिन बजाज को सम्मानित किया गया है। सचिन बजाज को जुबिलेंट भरतिया फाउंडेशन और Schwab foundation for social entrepreneurship द्वारा स्थापित चौदहवें social entrepreneur of the year award India से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो द्वारा लॉन्च किए गए chandrayan 3 मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन हैं? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी पी वीर मुथुवेल। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं पी वीर मुथुवेल और यही इसरो द्वारा लॉन्च किए गए chandrayan 3 मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में मंदिर संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अयोध्या। तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले में मंदिर संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। तो हमारा आज का नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने भारतीय सशस्त्र बलों की क्षमता बढ़ाने के लिए कितने करोड़ रुपए के हथियार खरीदने की मंजूरी दी है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 7,800 करोड़ रुपए। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने भारतीय सशस्त्र बलों की क्षमता बढ़ाने के लिए 7,800 करोड़ रुपए की हथियार खरीदने की मंजूरी दी है।
अब कल की वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था और वो क्वेश्चन था कि YouTube पर दुनिया का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला लाइव स्ट्रीम वीडियो कौन सा बना है, और इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी chandrayan 3। तो YouTube पर दुनिया का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला लाइव स्ट्रीम वीडियो chandrayan 3 बना है और इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था। और अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री सशक्त बहना उत्सव योजना किस राज्य ने शुरू की है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।